कि हमारे मुल्क नहीं हैं तभी तब हम जा रएंडिया ड्री जा शार्थ करते हैं कि अब यक्क्य कंझे अब क्या करें विक दूर्ड को गए क्या करें यह विएडिए और वे आपकी परवार बॉर आप बहुत जादा ड़र बैट यह तो आपको लगता है कि इंडिया आपको बुला लेगा वाम पर यह इसी खेटी बाइर उदर पर करेंगे तो क्यों नहीं बोलाएंगे अभी अभी तक हम ने खाने भी नी किया इसे दिखाऊ यह देखें और यह पाउंसे माजूर भी है करते हैं तो यहीं खेती बाड़ी वहां करेंगे लेकिन बच्चें मैफूज होंगे इदर नहीं रहना है और यह प्राइम मेनिस्टर नरिंदर मोधी के लिए पगाम है कि हमें जी वहां बुलाएं हमने यहां नहीं रहना बस हम इंडिया जाना जा ड़िया हमारा कोई बद्द करने वाला नहीं है बस ये ट्रेंड कोल दे हम आपर ने गाउं चले जाएं वहाँ वहां पर कहा जाना चाहते हो इंडिया जाने चाहते हैं इंडिया जाना जाए यहां से क्यों निकल रहे हैं मुझे बड़ा दुख हो रहा है आप कोन है हमारा मैं हूँ आपकी बाकी सब आपके कोई भी नहीं है मजदूरी करते हैं तो मजदूरी मिलती नहीं है काम करते हैं तो फीसे मिलते नहीं है आपको सारा दिन मजदूरी के पै सब तो अब यह ख़ा बना गार आज करें कर यह हम दो खागा कर यह कॉधे यहां कि दे रहार है लूट यह कोई है सुनने वाला कि दूसाल से आप आजाए वापने यह इन्ट्री अच्व रहा है कोई भी नहीं आता है जर्मे रह रहे हैं जनाब डर में आप हमने जो है इनकी जो बेवा भेन हैं उनका जो राशन है इनको दे दिया है और यह उन तक जो है डिलीवर कर देंगी अमा यह उन्हें पहुंचा दीजेगा ठीक है बारिशों के वाद से खतम हो चुकि इसका यह घर है और इसके पास सर चुपाने की जगह नहीं यहां पर इसन ले जाए इदर हमारों को रहना ही नहीं है हम किस चीज को लेके पूरे नहीं पढ़ते हैं को भी चीज को मतलब की खरीद के नहीं हो सकता है इनका कहना है कि किसी भी चीज़ खरीदने की हमें हिम्मत नहीं है टो दोस्तों इस वक्त धन्वर में चाइर है और मैंनेंस सबहा कर जो वह ना बस्ती के उन्दर जो भेलगां को बैवा जो बेव रोस्गार है जो बहुत ही जादा गुरीब है जिनके कोई कमाने वाला आप हमें उनके घरों तक लेके जाएं ताकि हम उने जो है राशन डिस्ट्रिब्यूट करें तो अगर इनकी देखी जाए तो यह इनका घर है मैंने उनको बोला हम आपको भी राशन देना चाहते हैं तो लेकिन आपने क्या कहा यह देखे जड़ा इनकी ओने ले रहा हूं मैं मैं डिजाविंग परसन नहीं हूं तो आपने मुझे नहीं देना मैं आपको उन घरों तक ले जाओंगा बस्ती के क्योंकि बहुत से घर हैं कोई सो दोस्तों हैं लेकिन उनका कि जो वाकि में डिजाविंग है न हम आपको और आपके टीम को उस घरों में लेके जाएंगे चले हमार साथ अमा क्या अदूर नहीं है आपके क्या नाम है और आप meisten ओल्स प्लस एकनाम क्या क्या काम कर रहे हैं अब क्दाटि करना तो जिन्गी बसर कैसे हो रहा है यह से चल रहा है हम सारे दिन बूके बेदे देखें आल जो अभी खाना निखा वह सुबह गए अभी दो तीन तीन सोरे जाड़ी है क्या मिलता है सारा दिन कमाते हैं ऐसे बेठे देख यह कपड़ा यह अभी दिवाली को पैसे दिये जुद लिए है गुर क्योंकि यहांपर द्रहाद के लोग सिंधी बोलते हैं तो लैंडविज का दोस्तों यहां पर बहुत जादा मसला है इनको इनका राशन पक्रादा अब कैसा मैसूस हो रहा है तो अब यहां बना के खाओ यहां भी तो खाएंगे अब क्वाइब गर के अन्दर जाके उन्हों को जो भी है अपरी तरह से जो है मीधिया वाले हिलव खाल कर रहे तो उनों future बेवाई समयुंगा को यह जान के एक गोर्में आदेंने हम उन्हें उन्हें के घब ङुण करता है दिते पने करते और कोई पैसे बिल जाते घाना म्मलेक यहां पर मदद करनी चाहिए और यह भी पाकिस्तानी है हमें इनके जो है सपोर्ट करनी चाहिए ताके यहां पर रहे के अच्छा फील करें ना कि यह फील करें अच्छा फील होता है कि यह हमारा मुल्क नहीं है अब बचे मुसलमान बनाते हैं एक लड़का हमारा पहला विडियो पोस्ट की है तो आपको लगता है कि इंडिया आपको बुला लेगा वाम पर क्यों नहीं बुलाएंगी यह इसी खेटी बाइर इदर पर करेंगे क्यों नहीं बुलाएंगे सारा दिन अभी अभी तक हमने खाने पी नहीं किया है इनके हाथ अगर दिखाएं दिखाऊ अपने हाथ ऐसे दिखाऊ यह देखें और यह पाउंसे माजूर भी एंगे करते हैं तो यहीं करेंगे लेकिन बच्चे महफूज होंगे इधर नहीं रहना चाते हैं पर आम मिनिस्टर नरिंदर मोदी के लिए इनका यह पिगाम है कि हमे घर में मजूद है यहां पर अगर देखा जाए तो ताला लगा हुआ है और वो जो है खेती बाड़ी करने गई है क्योंकि हम इन फॉर्म करके नहीं है हमारा जो मिशन है बस जो है दूर दराज विलिज को कवर करना है क्या करती है यहां पर कितने अफराद रहते हैं जो घर मे हिस्से का जो राशन है यहां रखे दोस्तों यहां पर सब सारा का सारा गाउं जो है डिजाविंग है लेकिन क्योंकि मैं कोई डूनेशन परपिस इसके लिए नहीं करी कि मैं कूंकि मुझे डूनेट करो और फिर मैं आगे बेजू जितनी मेरी जेब इजाज़त देती हो ज आपको सारा दिन मजदूरी के पैसे भी नहीं मिलते हैं असल में क्या क्या है कि रहने का क्या चाय वादा अटल। हां हाग तो किसी का मिल रहा नहीं है तो किसी का मिल रहा नहीं हर चीज़ पता है कि सोन के बराबर खरी दी जा रही है ता मैं मिंदा हम हुड़े कि कहा रहे हैं कि ट्रेन खोल दे हम उधर चले जाएं और आप देखें ये पाकिस्तानी हिंदू है इनको तहफुस फराम करना हमारी है और आप सब की जिमेदारी है जब तक हम इने तहफुस फराम नहीं करेंगे तो ये इसी तरह पाकिस्तान छोड़ के जाते रहेंगे अगर हम हम तो गाड़ी ले तो जादी ले रोड नहीं निकल सकते हैं पता निकभा अव कर लोटे क्या हो गया नहीं होगा हम कोई नहीं पता है अ सिंध बहुत हिंदू रहते हैं सिंध में और लगता है हमारा कों है कोई है सबस्साटानीक करे दोस्तों आच ज़िज्जु ऐसे आप पर जितना भी हम का वेलफिर के लिए काम करेंगे उसका मकसद यह है कि बाकी जो लोग है वो भी मोटिवेट हो जी जी अच्छा कोई आने वाला है तो उपर से खा लेते हैं हम तक गरीबू तक नहीं पहुचता है जिसे आप लेके आयों ऐसे कोई भी नहीं लेके आता है बस अगरीबू का हक भी खा लिया जाते हैं और उन हुकुमरानों को शर्म आनी चाहिए जो ऐसे खरीबू का हक खाते हैं जो कि डिजाविंग है और मैंने पहले भी जैसे बताया है कि मैं नहीं कहती कि मुझे डुनेशन दो मैं बस यह कहूंगी कि जो कर सकते हैं वो आके यहां पर मदद जरूर करें जितना मैं कर सकती हूं मैं जरूर पहूंचूगी उन तमाम विलिज तक पहूंचूगी जितनी मेरी जेब इजाज़त देगी मैं उतना पहूंचूगी और मैं फिर क्लेरी करें हूं बसती बहुत बढ़ी है लेकि मैं सिर्व उन उन घरों तक राशन बरके खा के सो सकें? हमने जो है इनकी जो बेवा भें है, उनका जो राशण है इनको दे दिये ओर तक डिलीवर कर देंगे हमा यह उन्हें पहुंचा दी जिए गा, ठीक है? हूँ ठीक है, नानक से हमने बात की नानक अपने घर दिखाने के लिए हमें ले आए क्योंकि हम जरा बस्ती के बाइर खड़े थे उस जानिब अगर नानक का घर दिखा सकूँ तो देखे नानक की च्छट जो है अभी बारिशों के वाद से खत्म हो चुकिए इसका ये घर है और इसके पास सर चु पाने की जगन यहां पर इसने कुछ लकड़ियां कठी की हैं कहरें कि अब इन लकड़ियों से चोटी चोटी ये जो है इससे जो है मैं अपना घर बनाऊंगा और इन हारातों में पाकिस्तान के अंदर हिंदू कम्यूनिटी रह रही है नानक क्या ये जो सुर्तेहाल है तु ही चालू कर दे तो हम इंडिया चले जाए इधर हमारों नहीं है हम किस चीज को लेके पूरे नहीं पड़ते हैं इसको भी चीज को मतलब की का नहीं हो सकता है कि किसी भी चीज खरीदने के हमें हिम्मत नहीं है बिल्कुल लैन्विज का थोड़ा इश्यू है और बड़ी खुशी हो रही है कि फिर भी आप उर्दू बोलने की कोशिश करें हैं और यहां पर कोई स्कीम नहीं पहुंचती कुछ भी नहीं आप यह आई हो आपको हमने देखा कुछ भी नहीं स्कीम है कुछ चीज नहीं बस क कचा गा रहे हैं तो आप इनानक के साथ इंडिया चली जाएंगी हां तो इंडिया जा कि आपको लगते हैं आपकी जिन्दी बेहतर हो जाएगी हमारे जो रिष्टेदार वहां गए वो बिल्कुल सुकुन से गुजर रहे हैं वो बोला है बिल्कुल इदर अमन लगा इस तरह हर सब्सक्राइब ने सिंद्ध में देखा है सब्सक्राइब जादा मेंगी है उसके बाद लेट का बिल है बिजली का बिल है कितना बिल बेजते हैं आप गयां आप युजरि शर्ट है दो पानी का मसलह हो जो रही हमारे को चाहिए भी नहीं हम आटे की पूरी करें यह भुजली के अच्छाए जागी इनके घर्व में बिजली नहीं है जो तीन-तीन सो रपिया हर बन्दांदा देता है वो यहां पर पानी की मौटर है पानी के लिए पानी के लीए पांड़ागी को प्राम नेस्टर नरेंदर हमें यहां से निकलना है इनका पेगाम मैंने पुन्चाया है और हमें ख्याल करने की जरूरत है कि मदद करें नानक के लिए हम आपके घर को राशन देंगे नानक ताकि आपकी जो है मदद हो सके कैसा मैसूस करें है ठीक हो रहा कुछ दिनों को आपने रोशन दी दिया है गुजारा कर लेंगे हम भी यह बोला कोई हमारी मदद करें जिसे आप कर रहे हो हम भी करेंगे और हम बाकियों से भी कहेंगे जिनके मन में यह चाहत है यह दिया है कि हमने हुमैनिटी के लिए जो है सर्फ करना है तो मैं कहूंगी काइनली आप सिंध विजिट करें इंटीरियर सिंध को विजिट करना बहुत जादा मुश्किल है और मैं पंजाब से मेरे गाल से पहली एक वाहिद लड़की हूँ जो सिंध विजिट करें मुझसे पहले यहाँ पर कोई लड़की सिंध नहीं आई है और इसका मुझे बड़ा कहते हैं नो खुशी महसूस हो रही है कि पंजाब में से वाहिद एक मैं लड़की हूँ जो सिंध आई हूँ गरीबों की जो है मदद करने के लिए इनका दुख दर्द बांटने के लिए इनका पेघाम आप तक पुँचाने के लिए इनका पेघाम अगर यह पाकिस्तान से बाइड जाना चाते है पुचारी हूँ एक लड़की के लिए सिंध का सफर बहुत मुश्किल है पंजाब के लोग सिंध क्यों नहीं आते है पंजाब के लोग करता नहीं कैसे आईगे हैं अना कोई नहीं था रहा है जाना चाहरा है बस हिधार भी इधर से निकले बस इधर से निकले हैं जले मिलता है तक यो जाता हूं हमारा जनम इतना का हुआ है कोज음 मिलता है तो क्यों जाओं? इने कहने के जर्म यहां पे होगाए थान इस भी नहीं है। हमारे सारे पीड़ियों है इतर का कतम हुए हैं। क्यों जा जा रहे हो चींजिती अब जारे हूं कर्चा हो एक देखा पानी होगा तो जांगे चले उमीद है कि इंड्या और पाकिस्तान के तालुकात बेतर हो ताकि ये अपने रिश्चदारों से भी मिल सके और साथ साथ हमारी हकूमत को इनके मस्तों को नहां हल करना चाहिए अभी जिस घर के बाईरा मजूद है ये गाउं की बेवा का घर है और वो क्योंके खेती बाड़ी करने गई हुए है घर मुझूद नहीं है जैसे कि आप देख रहे हैं तो उनके भाई मुझूद हैं हम इनका राशन आपको देते हैं जब आएं तो आप उन्हें दे दीजिए घर के यह लाइव यहां पर कैसे गुजरिया यह मुझू तों करें और मारे कोहारे हैं फारिवारी करणào कोई द्मान कया अंपना कमा तो अपना कमधा अपना का रहा रह आज आप जहे हैं उसको हम यह रिखा हुआ आयह यह जिए चोटा सा बेटा आएं अच्वी और अच तो गवामें जो बेवा हो जाते हैं उसकी दूसरी शादी नहीं होती है यह प्रैंद वाहते हैं, कुछ कोई कर लेता है, कुसकी कम उसके कम उसके कम उमर होती है, घुक्त lu tam तो जणा अमर की इब ईैसका लड़का ह toi, तो उसकी भी शादी हो गई है यह भी मजधूरी करता है. यह भी मजधूरी करता है. अचै इसे जो जो ढड़ा है वो मजधूरी करता है. Зна리 सांस भास इंटा यह जे परेशानी हैं जिनुटा कि वज़े से खहाने पीने का कॉछ शिष्चन हो है लो हमक्नाै तो रत भी बड़े अब हो ला में की मिस की ना थाना दौट आपा कुमत नहीं थेंक्यू थेंक्यू सो मचच अमाज जो है अशोन आपको अब इडा कमाऊ नगातारी कमाता हूं प्रदीन भीड़ी करा है अब फ्रॉब दोस्तों मैं अपनी वीडियो को यहीं पेंड करूंगी जो बाकी के जो घर हैं बेवाओं के वो मेरी टीम जो है उनको राशन जरूर देगी क्योंकि वीडियो की टाइमिंग को भी कंसिडर करना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है आप देखें पूरा जो है गाओं इस वक्त जो है उमीद लगाके बैठा है कि हम इनके घर भी जाएं इनको भी राशन दे इनके मसायल पर भी जो है नज़र डाले और इस वीडियो का मकसद जो है सिर्फ मोटिवेट करना है हमारे नेकी के चोटे-चोटे काम किसी के जिन्दगी में धेर सारी खुशियां ले आ सकती है मैंने आस से पहले कभी यह जो है इस तरह का काम नहीं किया और जितनी मेरी जेब इजाज़त दे रही है मैं उतना जरूर करूंगी इनके रोजगार का भी जो है प्रोपर बंदू बस करूंगे सिन्द गवर्मेंट जो के जिनका हेड़ कौार्टर जहां पर है वहां पर भी हम अपनी टीम के साथ जाएंगे इनके मसलें मसाइल वहां रखेंगे यह वीडियो जो दिखाएंगे कि जो सिन्द के अंदर जो हिंदू कम्यूनिटीज है देखें वो किन हालातों में रह रहे हैं जो फंड सरकार की तरफ से आते हैं वो इन गरीब बस्तियों तक नहीं जा कोमेंट्स में आप भी अपनी राय शेयर कर सकते हैं मिलते हैं अपने प्रोग्राम में दौा में याद एखें गोड़ बेस्ट वाल